Hello student, myself Rahul Mishra, team botany C L C Sikar. आज हम यहाँ डिस्कस करते हैं GURUNEETi में यूनिट सेवेंथ, जिसमें प्लांट फिजियो के तीन चैप्टर आते हैं, इंक्लूड हमने किए हैं photosynthesis, respiration and plant growth, जिसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड, प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश स्वतंत्र अभिक्रियाएं कहाँ होती है? यानी कि वो रिएक्शन जो लाइट से इंडिपेंडेंट रूप में चलती है, लाइट पर डिपेंडेंट नहीं होती, वो कहाँ चलती है? तो अगर मैं क्लोरोप्लास्ट के अंदर बात करूं तो आपको पता है chloroplast double membrane bound cell organelle है। इसके अंदर ग्रेना प्रेजेंट होते हैं, थाइलेकॉइड मिलकर बनाते हैं ग्रेना, और इस ग्रेना के ऊपर लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन चलती है, यानी कि लाइट रिएक्शन। जबकि ये जो स्ट्रोमा वाला पार्ट है, इस स्ट्रोमा वाले पार्ट में चलती है लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन, और स्ट्रोमा को हम हिंदी में बोलते हैं पीठिका। तो आप कह सकते हैं कि स्ट्रोमल मैट्रिक्स या पीठिका आधात्री में लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन चलती है। आंसर आ जाएगा सेकंड। चलिए नेक्स्ट, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण के दौरान निष्कासित ऑक्सीजन जल अणु से आती है। इस अभिक्रिया में निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा एक युग्म सम्मिलित होता है? तो अगर मैं यहां पर इस रिएक्शन की बात करूं तो ये पूछा गया है कि oxygen evolve during photosynthesis comes from water, यानी कि जो ऑक्सीजन निकलती है फोटोसिंथेसिस के टाइम पर वो कहां से आती है? वो वाटर से आती है। लेकिन which of the following pair of element in the involved in this reaction, यानी कि इस रिएक्शन में, जिस रिएक्शन को हम बोलते हैं फोटोलिसिस ऑफ वाटर, इसमें कौन से एलिमेंट सम्मिलित होते हैं? तो अगर मैं थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन की बात करूं तो थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन पर अंदर की तरफ एक कॉम्प्लेक्स होता है जिसका नाम है ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, और इस कॉम्प्लेक्स में दो मेन मेटल आयन होते हैं जिनका नाम है मैग्नीज एंड इसी के साथ साथ इसमें प्रेजेंट होते हैं क्लोराइड आयन। तो मैग्नीज और क्लोरीन आप कह सकते हैं इनके आयंस इस फोटोलिसिस ऑफ वाटर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा, manganese and chlorine, answer third. Next, वर्णकी लवक यानी कि क्रोमेटोफोर किस क्रिया में भाग लेते हैं? अब देखिए क्रोमेटोफोर are involve in, अगर मैं क्रोमेटोफोर की बात करूं तो ये जो क्रोमेटोफोर है, चूंकि इसमें पिगमेंट पाए जाते हैं और पिगमेंट की उपस्थिति की वजह से ये लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करके फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को परफॉर्म कराते हैं, इसीलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, फोटोसिंथेसिस, यानी कि थर्ड आंसर।
आपके उद्यान में एक पादप प्रकाश श्वसन से होने वाली हानि से बचता है, उसकी जल उपयोग की दक्षता उन्नत है, उच्च तापमान पर प्रकाश संश्लेषण की उच्च दर दर्शाता है और साथ ही साथ उसमें नाइट्रोजन उपयोग की दक्षता उन्नत है। ये पादप किस कार्य की समूह में रखा जाएगा? ध्यान रखना, इसमें आपको बोला गया है कि एक प्लांट है आपके गार्डन में जो अवॉइड करता है फोटो रेस्पिरेटरी लॉस, यानी कि जिसमें फोटो रेस्पिरेशन या प्रकाश श्वसन नहीं होता, has improve water use efficiency और उसमें वाटर यूज की एफिशिएंसी ज्यादा है, और साथ ही साथ ध्यान रखना ये फोटोसिंथेसिस की हाई रेट शो करता है एट हाई टेम्परेचर। तो आप कह सकते हो कि इसमें प्लांट आ जाएंगे C four, C three plant होंगे नहीं। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि सी थ्री प्लांट में फोटो रेस्पिरेशन होता है जबकि सी फोर में नहीं होता। अब बात आती है कैम प्लांट की। ध्यान रखना यहां पर बोला गया है कि ये प्लांट हाई रेट शो करते हैं फोटोसिंथेसिस की एट हाई टेम्परेचर, जबकि कैम प्लांट की अगर मैं बात करूं तो ये रात में फोटोसिंथेसिस करते हैं, यानी कि इनमें दिन में समय फोटोसिंथेसिस नहीं होती। तो इस केस में हमारा आंसर क्या जाएगा? थर्ड, सी फोर प्लांट। ध्यान रखना C four plant high temperature पर भी फोटोसिंथेसिस की हाई रेट को शो करते हैं, फोटो रेस्पिरेशन होता नहीं है, वाटर एफिशिएंसी इनकी बहुत अच्छी होती है। तो यहां पर आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ, हरित लवक में प्रोटॉन की अधिकतम संख्या कहां पाई जाती है? अगर मैं क्लोरोप्लास्ट की बात करूं तो ये मान लीजिए थाइलेकॉइड है, और ये जो थाइलेकॉइड है इसके अंदर क्या होता है, जब फोटो सिस्टम से होकर इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है तो एक तो H positive stroma से कहां ट्रांसफर हो जाते हैं, थाइलेकॉइड के ल्यूमेन में, ऊपर से वाटर का लाइट की प्रेजेंस में स्प्लिटिंग होती है, तो इस केस में भी H positive कहां एक्यूमुलेट हो जाते हैं, थाइलेकॉइड के ल्यूमेन में। तो आंसर आ जाएगा थाइलेकॉइड की अवकाशिका यानी कि lumen of thylakoid, answer third. Next, Emerson दीर्घीकरण प्रभाव और लाल पतन रेड ड्रॉप किसकी खोज में प्रमुख यंत्र रहे हैं? यानी कि Emerson's enhancement effect and red drop have been instrumental in the discovery of. अब देखिए, अगर मैं इमर्सन इनहेंसमेंट इफेक्ट या इमर्सन दीर्घीकरण प्रभाव की बात करूं तो यहां पर साइंटिस्ट थे एमरसन और अर्नोल्ड, उन्होंने मिलकर बताया था कि जब छह सौ अस्सी और सात सौ नैनोमीटर वेवलेंथ की जब लाइट क्लोरोप्लास्ट पर डाली जाती है तो इस केस में क्या होता है, जब अलग अलग डाली जाती है तो फोटोसिंथेसिस की जो एफिशिएंसी आती है वो अगर दोनों लाइटों को एक साथ दी जाती है तो फोटोसिंथेसिस की एफिशिएंसी बहुत बढ़ जाती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, तो इमर्सन इनहेंसमेंट इफेक्ट, यानी कि जो यील्ड होता है या उत्पादन होता है वो बढ़ जाता है, तो इसी को बोला गया है इमर्सन इनहेंसमेंट इफेक्ट। अब अगर मैं रेड ड्रॉप की बात करूं तो अगर मैं रेड ड्रॉप की बात करूं तो ध्यान रखना जो यहां पर आ, कह सकते हैं जो पिगमेंट्स होते हैं तो फोटोसिंथेसिस के लिए लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और उसी की वजह से रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस इंक्रीज होती है। तो जैसे जैसे वेवलेंथ हम बढ़ाते हैं फोटोसिंथेसिस की रेट बढ़ती जा घटती है, पहले शुरुआत में बढ़ती है फिर घटती है और फिर अचानक रेड लाइट में ये बढ़कर और फिर अचानक कम हो जाती है सात सौ नैनोमीटर पर। तो सात सौ नैनोमीटर लाइट पर फोटोसिंथेसिस की रेट का अचानक कम हो जाना, इसी को क्या बोलते हैं, रेड ड्रॉप इफेक्ट। क्या बोलते हैं, रेड ड्रॉप इफेक्ट। अब ये दोनों जो immersion enhancement effect and red drop effect है, ये दोनों मिलकर इस बात को दर्शाते हैं कि दो प्रकाश तंत्र एक साथ काम करते हैं। क्योंकि आपने देखा इमर्सन इनहेंसमेंट इफेक्ट में जब छह सौ अस्सी नैनोमीटर वेवलेंथ की लाइट और सात सौ नैनोमीटर वेवलेंथ की लाइट को जब अलग अलग दिया गया तो यील्ड कम था, लेकिन जब दोनों को एक साथ दिया गया तो दोनों तंत्र जो प्रकाश तंत्र थे उन्होंने एक साथ मिलकर काम किया, इसीलिए यील्ड बढ़ गया। तो ये क्या दर्शाता है कि दोनों प्रकाश तंत्र एक साथ काम करते हैं, इसीलिए आंसर कौन सा आएगा, थर्ड। तो ध्यान रखना इमर्सन इनहेंसमेंट इफेक्ट और रेड ड्रॉप इफेक्ट इस बात को शो करते हैं कि दो two photo system operating simultaneously एक साथ मिलकर काम करते हैं। आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण की दर को प्रभावित करने वाले कारकों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ध्यान रखना पूछा गया है सही नहीं है। अब देखिए, वायुमंडलीय सी ओ टू की सांद्रता जीरो दशमलव जीरो पांच परसेंट तक बढ़ने से यह सी ओ टू स्थिरीकरण की दर बढ़ा सकती है। बिल्कुल सही है। अगर मैं एनवायरमेंट में सी ओ टू की कंसंट्रेशन की बात करूं तो लगभग zero point zero three percent होता है। अगर इस कंसंट्रेशन को हम जीरो दशमलव जीरो पांच परसेंट तक बढ़ाएं तो फोटोसिंथेसिस की जो रेट है वो भी क्या होती है, बढ़ती है, यानी कि सी ओ टू स्थिरीकरण की दर बढ़ती है। ये स्टेटमेंट सही है। सी थ्री पादप उच्च तापमान की प्रतिक्रिया में बढ़ा हुआ प्रकाश संश्लेषण दर्शाते हैं, जबकि सी फोर पादपों के लिए इष्टतम तापमान अपेक्षाकृत काफी कम होता है। ये गलत है। ध्यान रखना सी फोर प्लांट के लिए इष्टतम तापमान कम नहीं होता बल्कि ज्यादा होता है, क्लियर एन सी ई आर टी में शो कर रखा है। जबकि सी थ्री प्लांट कम टेम्परेचर में पाए जाते हैं, इसलिए इनका ऑप्टिमम टेम्परेचर या इष्टतम तापमान कम होता है, जबकि इसमें उल्टा दे रखा है और पूछा गया है कि सही नहीं है, तो आंसर आ जाएगा हमारा सेकंड। अगला देखिए, टमाटर एक हरित गृह फसल है जिसे उच्च उपज पाने के लिए सी ओ टू प्रचुरित वायुमंडल में उगाया जाता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि टमाटर क्या है, सी थ्री प्लांट है जिसके लिए सी ओ टू की सांद्रता ज्यादा चाहिए, तब वह फोटोसिंथेसिस की रेट उसमें इंक्रीज होती है। तो ये बिल्कुल सही दे रखा है। अतः हमें अगर टमाटर से प्रोडक्शन बढ़ाना है तो सी ओ टू की कंसंट्रेशन बढ़ानी पड़ती है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है। फोर देखिए, सी ओ टू स्थिरीकरण के लिए प्रकाश संतृप्ति पूर्ण सूर्य प्रकाश के दस परसेंट पर होती है। ये भी बिल्कुल सही दे रखा है। यहां जब आप एन सी ई आर टी में पढ़ेंगे क्लियर बता रखा है कि किसी भी प्लांट के लिए जो अगर कम से कम दस परसेंट फुल सनलाइट का दस परसेंट अगर मिल जाता है तब भी उसमें क्या हो जाता है, सैचुरेशन हो जाता है लाइट का। ये बिल्कुल सही है। और हमें पूछा गया था गलत कथन, तो आंसर आ जाएगा सेकंड। तो देखिए इधर इसमें से हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। Increasing atmospheric C O two concentration up to zero point zero five percent can enhance C O two fixation rate, बिल्कुल राइट है ये। C three plant respond to high temperature while with enhance photosynthesis while C four plant have much lower temperature optimum, lower नहीं होता, इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट एक प्राथमिक सी ओ टू ग्राही है? तो अगर मैं सी फोर प्लांट्स की बात करूं तो सी फोर प्लांट्स में जब सी फोर साइकिल चलती है तो उसमें जो मीजोफिल सेल होती है यानी कि पर्णमध्योतक कोशिकाएं, तो इस पर्णमध्योतक कोशिकाओं में एक कंपाउंड पाया जाता है फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट। ये फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट जो वातावरण से आने वाली सी ओ टू को एक्सेप्ट करता है और इसके एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर एक एंजाइम लगता है पेपकेज, उसकी उपस्थिति में बनता है ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, जो चार कार्बन कंपाउंड होता है, फोर कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है। तो आप कह सकते हो फर्स्ट जो primary C O two acceptor कौन है, फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट, और इससे बना ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। ये किसमें होगा, क्योंकि इसमें फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बन रहा है फोर कार्बन कंटेनिंग, तो इस साइकिल जो चलेगी वो है सी फोर साइकिल, और ये केवल किसमें प्रेजेंट होगा, सी फोर प्लांट्स में। आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया का उत्पाद नहीं है? अगर मैं लाइट रिएक्शन की बात करूं तो लाइट रिएक्शन के जो उत्पाद होते हैं वो है N A D P H two, इसके अलावा इसमें बनता है ए टी पी, और साथ ही साथ इसमें बनता है ऑक्सीजन।
तो देखिए आप N A D P H ये हो जाएगा उत्पाद, ऑक्सीजन उत्पाद है, ए टी पी उत्पाद है, लेकिन N A D H उत्पाद नहीं है, तो इसीलिए आंसर आ जाएगा हमारा थर्ड। तो आप देख सकते हैं कि लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट कौन कौन से नहीं है, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। बाकी ये तीन प्रोडक्ट है लाइट रिएक्शन के, ये मैंने यहाँ शो कर दी है। नेक्स्ट, किसमें प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन नहीं निकलती? अब देखिए अगर मैं प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस की बात करूं तो फोटोसिंथेसिस दो टाइप का होता है। कौन कौन सा? First is anoxygenic. Anoxygenic photosynthesis में ऑक्सीजन उत्पन्न नहीं होती। ध्यान रखना, एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस के टाइम पर कभी भी ऑक्सीजन उत्पन्न नहीं होती। जबकि दूसरा आता है ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। नेक्स्ट आता है ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस के टाइम पर ओ टू उत्पन्न होती है। अब ध्यान रखना, एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस किसमें होता है? ये प्रेजेंट होता है बैक्टीरिया के अंदर, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में। जबकि ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस प्रेजेंट होता है प्लांट्स के अंदर और साथ ही साथ ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर। अगर मैं साइकस की बात करूं तो साइकस प्लांट है, इसमें ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस होगा। अगर मैं कारा की बात करूं, इसमें ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस होगा, यानी कि ऑक्सीजन निकलेगी। मैं नॉस्टॉक की बात करूं, ब्लू ग्रीन एल्गी है और इसमें भी ऑक्सीजन निकलेगी। लेकिन अगर मैं ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया की बात करूं तो इसमें कभी भी ऑक्सीजन नहीं निकलती, क्योंकि इसमें प्रेजेंट होता है एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। तो ध्यान रखना, इन सब में अगर मैं बात करूं तो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया में कभी भी फोटोसिंथेसिस के टाइम पर ऑक्सीजन नहीं निकलेगी, क्योंकि एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस इनमें होता है। इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा हमारा फोर्थ। नेक्स्ट, प्रकाश श्वसन में रुबिस्को एंजाइम की ऑक्सीकरण क्रिया से किसका निर्माण होता है? अब देखिए, oxygenation activity of rubisco enzyme in photo respiration lead to the formation of. अब देखिए यहां पर अगर मैं यहां बात करूं तो फोटोसिंथेसिस में जब रुबिस्को जब रुबिस्को आरयूबीपी की रिएक्शन ऑक्सीजन से कराता है, चूंकि रुबिस्को में कितने कार्बन है, फाइव कार्बन होते हैं, तो ये फाइनली एक मॉलिक्यूल बनाता है थ्री पीजीए का और एक मॉलिक्यूल बनाता है टू फॉस्फो ग्लाइकोलेट का।
अब देखिए पीजीए कितने कार्बन कंटेन है, तीन कार्बन, जबकि टू फॉस्फोग्लाइकोलेट कितने कार्बन कंटेन है, टू कार्बन कंटेन होता है। अब देखिए इसमें सिक्स कार्बन यौगिक का एक अणु, क्या सिक्स कार्बन का कोई मॉलिक्यूल बन रहा है? गलत। चार कार्बन यौगिक का एक अणु, इसमें कोई भी चार कार्बन युक्त नहीं है तो गलत हो जाएगा। तीन कार्बन यौगिक के दो अणु, गलत है, तीन कार्बन के दो अणु नहीं बन रहे। तीन कार्बन यौगिक का एक अणु, ये बिल्कुल सही है। इसमें कम से कम एक मॉलिक्यूल किसका बन रहा है, तीन कार्बन युक्त है, तो आंसर आ जाएगा हमारा फोर्थ। तो ध्यान रखना जब are you B P ये rubisco enzyme oxygenase activity show करेगा तो इसमें एक मॉलिक्यूल किसका बनेगा, तीन कार्बन कंटेन बनेगा। आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं ट्वेल्व। प्रकाश अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण को प्लास्टोक्यूनोन कहां से सुगम बनाता है? अब देखिए जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है तो कहां से कहां की तरफ होता है। मान लीजिए ये क्या है, थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन। ये जब थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन है तो यहां पर क्या होता है, फोटोसिस्टम सेकंड, ये है पीएस सेकंड। जब इस पीएस सेकंड से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं तो उस इलेक्ट्रॉन को कौन एक्सेप्ट करता है, प्लास्टोक्यूनॉन। और प्लास्टोक्यूनॉन इन इलेक्ट्रॉन्स को लेकर किसको ट्रांसफर कर देता है, cytochrome B six F complex को। कहां ट्रांसफर कर देगा, cytochrome B six F complex को। तो आप कह सकते हो कि प्लास्टोक्यूनॉन फोटोसिस्टम सेकंड से इलेक्ट्रॉन को लेकर cytochrome B six F complex की तरफ इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता है। तो आप कह सकते हो आंसर आ जाएगा थर्ड। तो ध्यान रखना लाइट रिएक्शन के टाइम पर प्लास्टोक्यूनॉन फोटोसिस्टम सेकंड से साइटोक्रोम बी सिक्स एफ की तरफ इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता है। आंसर आ जाएगा थर्ड। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, यानी कि हमें रॉन्ग स्टेटमेंट या इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है। पहला देखिए, पीठिका लैमिली में केवल पी एस वन होता है और एन ए डी पी रिडक्टेज का अभाव होता है, बिल्कुल सही है। अगर मैं क्लोरोप्लास्ट के अंदर दो थाइलेकॉइड को जोड़ने वाले स्ट्रोमल लैमिली की बात करूं तो इस स्ट्रोमल लैमिली पर ओनली पी एस फर्स्ट होता है, पी एस सेकंड और N A D P reductase enzyme absent होता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट they रखा है। तो ध्यान रखना स्ट्रोमल लैमिली पर ओनली पी एस वन होता है जबकि इसमें N A D P reductase absent होता है। ग्रेना लैमिली में पी एस वन और पी एस टू दोनों होते हैं। Granal lamellae have both P S one and P S second, बिल्कुल सही। अगर मैं ग्रेना की बात करूं, कई थाइलेकॉइड मिलकर बनाते हैं ग्रेना, तो इस ग्रेना पर दोनों टाइप के फोटोसिस्टम प्रेजेंट होते हैं, पी एस वन और पी एस सेकंड।
चक्रीय प्रकाश फॉस्फोरिलीकरण में पी एस वन और पी एस टू दोनों सम्मिलित होते हैं, ये गलत है। अगर मैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन की बात करूं तो ये पी एस वन से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो यहां से निकलकर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास जाते हैं और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर से घूमते हुए वापस कहां आ जाते हैं, पी एस वन पर। तो आप कह सकते हो इसको बोलते हैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। इसमें only P S one participate करता है, लेकिन यहाँ क्या दे दिया, पी एस सेकंड। तो ध्यान रखना साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में कभी भी पी एस सेकंड पार्टिसिपेट नहीं करता, गलत स्टेटमेंट है। फोर्थ देखिए, ए टी पी और N A D P H plus H positive दोनों का गैर चक्रीय प्रकाश फॉस्फोरिलीकरण के दौरान संश्लेषण होता है, बिल्कुल सही है। जब नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होगा तो उस टाइम पर N A D P H भी बनेगा और ए टी पी भी बनेगा, और चूंकि हमें गलत स्टेटमेंट देखना था तो आंसर आ गया थर्ड। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं फोर्टीन, सोरगम में सी ओ टू स्थिरीकरण में पहला स्थायी उत्पाद क्या होता है। देखिए अगर मैं सोरगम की बात करूं यानी कि ज्वार की, तो ध्यान रखना सोरगम क्या है, ज्वार। और ज्वार किस टाइप का प्लांट है, सी फोर प्लांट है। किस टाइप का प्लांट है, सी फोर प्लांट है। और अभी मैंने आपको सी फोर प्लांट में बताया था कि सी फोर प्लांट में मीजोफिल सेल में एक कंपाउंड प्रेजेंट होता है जिसका नाम है पी ई पी। और ये मीजोफिल सेल में जो पी ई पी होता है वो सी ओ टू के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेता है, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। और यही फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है सोरगम या सी फोर प्लांट्स में। तो आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। तो ध्यान रखना सोरगम के अंदर first stable product after C O two fixation कौन सा होता है, फर्स्ट सी ओ टू फिक्सेशन के बाद ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। नेक्स्ट देखिए, यहां पर दो स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं, आपको ये बताना है कि ये स्टेटमेंट सही है या गलत। तो देखिए सी फोर पादपों में primary C O two acceptor phosphoenol pyruvate होता है और यह पर्ण मध्योतक कोशिकाओं में पाया जाता है। जैसा अभी हम बात की थी कि ये सी फोर प्लांट्स के अंदर मीजोफिल सेल में प्रेजेंट होता है पी ई पी जो फर्स्ट सी ओ टू एक्सेप्टर होता है। तो ये स्टेटमेंट कैसा दे रखा है, बिल्कुल राइट। तो ध्यान रखना primary C O two acceptor C four plant में है पी ई पी यानी कि फॉस्फोइनोल पायरुवेट, और ये मीजोफिल सेल में प्रेजेंट होता है। राइट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट देखिए, पादपों के पर्ण मध्योतक कोशिकाओं में रुबिस्को एंजाइम का अभाव होता है। अगर मैं पर्ण मध्योतक की बात करूं तो ध्यान रखना पर्ण मध्योतक कोशिकाओं में या मीजोफिल सेल में पेपकेज एंजाइम तो होता है बट रुबिस्को एब्सेंट होता है। जबकि यहां पर बंडल सी सेल की बात करें तो वहां पर उल्टा होता है, वहां रुबिस्को होता है लेकिन पेपकेज एब्सेंट होता है। तो ये स्टेटमेंट भी आपको कैसा दे रखा है, बिल्कुल राइट दे रखा है। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा हमारा, फोर्थ।
तो आप देख रहे हैं यहाँ आंसर कथन फर्स्ट और कथन सेकंड दोनों ही कैसे हैं, सही। तो हमारा आंसर कौन सा आ जाएगा, फोर्थ। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन केमी ऑस्मोसिस यानी कि रासायनिक परासरण के द्वारा ए टी पी संश्लेषण के दौरान ऊर्जा निर्मुक्त होने के विषय में सत्य नहीं है? यानी कि आपको सिंपल ये बताना है कि केमी ऑस्मोसिस या रसोपरासरणी परिकल्पना के लिए कौन सा एक स्टेटमेंट सही नहीं है। तो देखिए, which one of the following is not true regarding the release of energy during A T P synthesis through chemiosmosis। अब देखिए इधर पहला स्टेटमेंट, इलेक्ट्रॉन प्रवणता का विघटन होता है केमियोस्मोसिस के टाइम पर, ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट दे रखा है, क्योंकि पूरे केमियोस्मोसिस में कहीं भी इलेक्ट्रॉन ग्रेडियंट ब्रेक नहीं होता। पहली बात तो इलेक्ट्रॉन ग्रेडियंट नहीं बनता, ग्रेडियंट बनता है प्रोटॉन का। दूसरा देखिए, इसमें झिल्ली के पार स्ट्रोमा में प्रोटॉन का गमन होता है, बिल्कुल सही। जब पी एस सेकंड से पी एस फर्स्ट की ओर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं तो प्लास्टोक्यूनॉन स्ट्रोमा से प्रोटॉन को थाइलेकॉइड के ल्यूमेन में ट्रांसफर कर देता है। तो ध्यान रखना स्टेटमेंट सही है, movement of proton across the membrane of stroma. Third देखिए, झिल्ली के स्ट्रोमा की तरफ एन ए डी पी, झिल्ली के स्ट्रोमा की तरफ एन ए डी पी का N A D P H two में अपचयन होता है, बिल्कुल सही है। थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन पर स्ट्रोमा की तरफ एक कॉम्प्लेक्स, एक एंजाइम होता है एन ए डी पी रिडक्टेज, और वो एन ए डी पी का रिडक्शन करके क्या बना देता है, N A D P H two. ये स्टेटमेंट भी राइट दे रखा है। नेक्स्ट देखिए, प्रोटॉन प्रवणता का विघटन होता है, बिल्कुल सही है। प्रोटॉन ग्रेडियंट ब्रेक होता है जब proton F zero F one particle से होकर C F zero C F one से होकर मूव करते हैं तो उसमें प्रोटॉन ग्रेडियंट ब्रेक हो जाता है। तो इसमें आंसर आ जाएगा फर्स्ट। ये गलत स्टेटमेंट दे रखा है केमी ऑस्मोसिस के लिए। चलिए नेक्स्ट, सी फोर पादपों में संवहन बंडल के चारों ओर पाई जाने वाली बड़ी बंडल आच्छद का क्या कार्य होता है? मतलब यहाँ पर जो सी फोर प्लांट्स है उसमें क्रेंज एनाटॉमी होती है। क्रेंज एनाटॉमी में वस्कुलर बंडल के चारों तरफ लार्ज साइज की बंडल शीट्स प्रेजेंट होती है, इनका क्या रोल होता है? तो ध्यान रखना, अगर मैं बंडल शीट सेल की बात करूं तो बंडल शीट सेल के अंदर ए ग्रेनल क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। कौन से होते हैं बंडल शीट के अंदर? ए ग्रेनल, यानी कि जिसमें ग्रेना नहीं पाए जाते।
तो इसमें क्या होता है, जो थाइलेकॉइड्स होते हैं वो एक दूसरे से अलग अलग कंडीशन में होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो प्रकाश श्वसन के सॉरी प्रकाश श्वसन कह रहा हूं मैं, फोटोसिंथेसिस के टाइम पर क्लोरोप्लास्ट के नंबर को इसके अंदर बढ़ा दिया जाता है। क्योंकि एक तो एग्रेनल क्लोरोप्लास्ट है और साथ ही साथ यहाँ पर क्लोरोप्लास्ट का नंबर भी कैसा होता है, ज्यादा होता है इनके अंदर, इसीलिए इनका साइज भी कैसा हो जाता है, बड़ा हो जाता है। तो आप कह सकते हैं केल्विन चक्र को चलाने के लिए क्लोरोप्लास्ट की संख्या इनमें बढ़ा दी जाती है। तो आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। जब सी ओ टू का एक अणु ट्रायोज फॉस्फेट के एक अणु के रूप में स्थिरीकृत होता है तब अपचयन अवस्था में प्रयुक्त होने वाले प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया द्वारा बना उच्च ऊर्जा वाला माध्यमिक रसायन निम्नलिखित में से कौन सा होता है। अब देखिए, when one C O two molecule is fixed as one molecule of triose phosphate, which of the following photochemically made, ध्यान रखना क्या, photochemically made high energy chemical intermediates are used in the reduction phase। तो देखिए अगर मैं सी थ्री साइकिल की बात करूं तो सी थ्री साइकिल में तीन स्टेप आते हैं। कौन कौन से तीन स्टेप हैं? फर्स्ट स्टेप आता है कार्बोक्सिलेशन, सेकंड आता है इसमें रिडक्शन और थर्ड स्टेप आता है रीजनरेशन। इस कार्बोक्सिलेशन के टाइम पर सी ओ टू फिक्स होती है, यानी कि सी ओ टू की रिएक्शन होती है आर यू बी पी से और फोटोसिंथेसिस स्टार्ट होती है। ये जो रिडक्शन है, इस रिडक्शन के टाइम पर पूछा गया है क्या क्या यूज होता है, तो ध्यान रखना रिडक्शन स्टेप में दो ए टी पी लगते हैं और साथ ही साथ इसमें दो N A D P H two लगते हैं और ये जो यहाँ पर यूज हो रहे हैं A T P N A D P H two, ये लाइट रिएक्शन के टाइम पर बनते हैं, इसीलिए क्या लिखा है, फोटोकेमिकली मेड। ध्यान रखना कितना, दो ए टी पी और दो N A D P H two. तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सेकंड। केमियोस्मोटिक या रासायनिक परासरण परिकल्पना के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अब देखिए यहां पर जल के अणु का विखंडन झिल्ली के अंदर की ओर होता है, जल के अणु का विघटन झिल्ली के अंदर की ओर होता है, बिल्कुल सही है। अगर मैं थाइलेकॉइड की बात करूं तो थाइलेकॉइड के मेम्ब्रेन से अंदर की ओर यहां पर ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स के थ्रू जल का अपघटन होता है लाइट की प्रेजेंस में।
प्रोटॉन थाइलेकॉइड की अवकाशिका या ल्यूमेन में संचित होते हैं, ये बिल्कुल सही है। तो आप कह सकते हैं splitting of water molecule take place on the inner side of the membrane, proton accumulation within the lumen of thylakoid, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, जैसा अभी हम इससे पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं ये पॉइंट। इलेक्ट्रॉन का प्राथमिक ग्राही इलेक्ट्रॉन को एक इलेक्ट्रॉन वाहक को स्थानांतरित करता है, गलत। यहां पर हम कहेंगे कि अगर फोटोसिस्टम सेकंड से निकले हुए जो इलेक्ट्रॉन है उनको जब ट्रांसफर किया जाता है तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर से वो मॉलिक्यूल जाते हैं प्लास्टोक्यूनॉन के बाद, जो एक इलेक्ट्रॉन कैरियर नहीं बल्कि हाइड्रोजन कैरियर है, तो ये गलत दे दिया। N A D P reductase enzyme is located on the stroma side of the membrane, बिल्कुल सही है। थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन पर स्ट्रोमा की तरफ क्या पाया जाता है, N A D P reductase enzyme, जो अभी हम डिस्कस कर चुके हैं एक बार। स्ट्रोमा में प्रोटॉनों की संख्या में बढ़ोतरी होती है, गलत, स्ट्रोमा में नहीं होती बल्कि थाइलेकॉइड के ल्यूमेन में प्रोटॉन बढ़ जाते हैं, तो ये स्टेटमेंट गलत दे रखा है। तो इस हिसाब से हमारा आ जाएगा ए, बी और डी, आंसर फोर्थ, जो सही स्टेटमेंट दे रखे हैं। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं रेस्पिरेशन के क्वेश्चन। तो देखिए इधर यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, श्वसन माध्यित वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के भर्जन में कौन सा उपापचय सामान्य होता है, यानी कि which of the metabolite is common in respiration mediate breakdown of fat, carbohydrate and protein. यानी कि आपसे सिंपल तरीके से पूछा गया है जब कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन का रेस्पिरेशन में ब्रेकडाउन होता है तो कौन सा इंटरमीडिएट कंपाउंड इन तीनों के लिए कॉमन होता है। तो अगर मैं बात करूं यहां पर कार्बोहाइड्रेट के यूज की, तो आपको पता है ग्लूकोज जब ब्रेक होता है तो ग्लूकोज से बनता है पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड से बनता है एसिटाइल कोएंजाइम ए और इससे चलता है टी सी ए साइकिल। अब अगर मैं वसा की बात करूं तो यहां पर ध्यान रखना, जब वसा या फैट ब्रेक होता है तो फैट के ब्रेक डाउन से बनता है फैटी एसिड। क्या बनता है? Fatty acid. अब देखिए ये जो फैटी एसिड है ये कन्वर्ट होता है एसिटाइल कोएंजाइम ए में, इसका मतलब यहां से ऊपर के जो कंपाउंड है वो इसमें फॉर्म नहीं होंगे। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं किसकी, प्रोटीन की, तो प्रोटीन सबसे पहले कन्वर्ट होता है एमिनो एसिड में। किसमें कन्वर्ट होता है? एमिनो एसिड में। और एमिनो एसिड अलग अलग जगह पर, लाइक जैसे ये एसिटाइल कोएंजाइम ए पर भी इंक्लूड हो सकता है, ये पायरुविक एसिड पर भी इंक्लूड हो सकता है, तो अलग अलग जगह पर इंक्लूड होता है। तो मैं ये कह सकता हूं कि एसिटाइल कोएंजाइम ए वो इंटरमीडिएट है जो फैट, ग्लू, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के ऑक्सीडेशन में कॉमन होता है। तो आंसर क्या आ जाएगा, second, acetyl coenzyme A. Next देखिए, ये आपको सिंपल तरीके से एक चार्ट, एक फिगर के फॉर्म में पूरा रेस्पिरेशन के पाथवे बता रखे हैं और आपसे पूछा है, यहाँ पर कुछ नंबर लिख रखे हैं, उन नंबर के लिए पूछा है फोर, एट और ट्वेल्व। देखिए अगर मैं पूरे रेस्पिरेशन की बात करूं तो रेस्पिरेशन में मान लीजिए पाथवे ए को अगर मैं कंसीडर करूं, ये कौन सी पाथवे हो सकती है, ग्लाइकोलाइसिस। ये जो पाथवे बी है ये क्या हो सकता है, टी सी ए साइकिल। और पाथवे सी क्या हो सकता है, electron transport system and oxidative phosphorylation. अब देखिए ग्लाइकोलाइसिस में अगर ग्लूकोज इंटर करेगा तो ग्लूकोज ग्लाइकोलाइसिस के बाद क्या बनते हैं, यहां पर तीन चीजें हमें मिलती हैं। एक तो बनता है पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड अगले पाथवे में इंटर कर जाता है, तो दो तो रिप्रेजेंट कर रहा है पायरुविक एसिड को, और इसमें बनते हैं ए टी पी और साथ ही साथ बनते हैं एन ए डी एच। क्या बनते हैं, एन ए डी एच। तो देखिए एन ए डी एच जो बनते हैं वो ई टी एस में इंटर कर जाते हैं, तो आप देख रहे हो थर्ड नंबर कहां एंटर कर रहा है, ई टी एस में। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि फोर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ए टी पी को, और जो फोर है वही एट है और वही ट्वेल्व है। तो आप कह सकते हैं फोर, एट और ट्वेल्व ये सभी किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को। तो आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में सी ओ टू मुक्त नहीं होती। अब देखिए अगर पादपों में वायवीय श्वसन की बात करें, यानी कि प्लांट में अगर एरोबिक रेस्पिरेशन होता है तो एरोबिक रेस्पिरेशन में सिंपल सी बात है सी ओ टू मुक्त होती है। प्राणियों में वायवीय श्वसन, अगर एनिमल्स के अंदर एरोबिक रेस्पिरेशन होगा तब भी उसमें सी ओ टू रिलीज होगी। प्राणियों में एल्कोहलिक फर्मेंटेशन, अगर एनिमल्स के अंदर एल्कोहल फर्मेंटेशन होगा तो एल्कोहल फर्मेंटेशन के टाइम पर अगर मैं कहूं तब भी क्या होता है, वहां पर सी ओ टू रिलीज होती है। लेकिन अगर मैं लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन की बात करूं तो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन के टाइम पर कभी भी सी ओ टू रिलीज नहीं होती। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें, फोर्थ।
नेक्स्ट देखिए, इसमें क्रेब चक्र के विषय में कौन सा कथन गलत है? इस चक्र में एक बिंदु पर एफ ए डी पॉजिटिव का F A D H two में न्यूनीकरण या रिडक्शन होता है, बिल्कुल सही है। यहां पर अगर मैं बात करूं, ये जो क्रेब साइकिल है उसमें एक जगह पर F A D positive reduce होकर F A D H two का फॉर्मेशन करता है, स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है। सक्सीनाइल कोएंजाइम से सक्सीनिक अम्ल में परिवर्तन के दौरान जी टी पी का एक अणु संश्लेषण करता है। तो अगर मैं बात करूं टी सी ए साइकिल में जब सक्सीनाइल कोएंजाइम सक्सीनिक एसिड में बनता है तो वहां पर बनता है जी टी पी, और जी टी पी बाद में कन्वर्ट हो जाता है, जी टी पी से बन जाता है ए टी पी। तो यहां बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। तो ध्यान रखना, during conversion of succinyl coenzyme to succinic acid a molecule of G T P is synthesized. यह चक्र एसिटाइल समूह यानी कि एसिटाइल कोएंजाइम के पायरुविक अम्ल के साथ संघनन से प्रारंभ होता है। ये गलत स्टेटमेंट दे रखा है। अगर मैं टी सी ए साइकिल की फर्स्ट रिएक्शन की बात करूं तो फर्स्ट रिएक्शन में एक कंपाउंड होता है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, जो माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में पड़ा रहता है, और वहीं पर ग्लाइको सॉरी लिंक रिएक्शन के बाद बनते हैं एसिटाइल कोएंजाइम ए। इस एसिटाइल कोएंजाइम में जो एसिटाइल ग्रुप है इसमें होते हैं दो कार्बन, जबकि ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में कितने कार्बन होते हैं? चार। तो ये आपस में जुड़ते हैं, साथ ही साथ इसमें एक वाटर मॉलिक्यूल भी रखता है, तो ये रिएक्शन हो जाती है कंडेंसेशन। इस टाइम पर कोएंजाइम ए रिलीज हो जाता है और बन जाता है सिट्रिक एसिड। तो आप देख रहे हैं यहां पर पायरुविक एसिड नहीं जुड़ता बल्कि एसिटाइल कोएंजाइम ए के साथ ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जुड़ता है, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत दे रखा है। ध्यान रखना टी सी ए साइकिल में कभी भी पायरुविक एसिड के साथ एसिटाइल ग्रुप नहीं जुड़ता। इस चक्र में तीन बिंदुओं पर N A D positive N A D H plus H positive में रिड्यूस होता है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट दे रखा है। तो आंसर क्या आ जाएगा? गलत कथन थर्ड। कोशिकीय श्वसन में एन ए डी पॉजिटिव की भूमिका क्या होती है? देखिए एन ए डी पॉजिटिव प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये एक टाइप से इलेक्ट्रॉन वाहक के रूप में भी कार्य करता है। तो देखिए पहला स्टेटमेंट, ए टी पी संश्लेषण के लिए न्यूक्लियोटाइड स्रोत है, गलत। ये कहीं भी न्यूक्लियोटाइड नहीं करता, बल्कि आप कह सकते हैं हाइड्रोजन को ट्रांसफर करने का काम करता है। यह अवायवीय श्वसन के लिए अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही है, गलत है। अवायवीय श्वसन में कहीं भी एन ए डी पॉजिटिव अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही नहीं होता, बल्कि एन ए डी एच इलेक्ट्रॉन देता है, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है।
यह एक इलेक्ट्रॉन वाहक के रूप में कार्य करता है, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। यह एक एंजाइम के रूप में कार्य करता है, गलत। तो ध्यान रखना ये न्यूक्लियोटाइड का सोर्स नहीं है ए टी पी सिंथेसिस के टाइम पर, ये फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर भी नहीं होता, जबकि ये इलेक्ट्रॉन कैरियर के फॉर्म में फंक्शन करता है। मैंने अभी आपको बोला कि जब एन ए डी पॉजिटिव से एन ए डी एच बनेगा तो इस टाइम पर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जुड़ जाते हैं, और जब ये दूसरी जगह जाता है तो इसका जब ऑक्सीडेशन होता है तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन निकाल देता है, इसीलिए आप कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है। तो आंसर क्या आ गया, थर्ड। इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए इधर ग्लाइकोलाइसिस तब तक होता है जब तक कि इसके हाइड्रोजन परमाणुओं को उठाने के लिए एन ए डी एच मिलता रहता है, बिल्कुल सही। अगर मैं ग्लाइकोलाइसिस की बात करूं तो ग्लाइकोलाइसिस में जब ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट कन्वर्ट होता है वन थ्री बेस फॉस्फोग्लिसरेट में, तो इस टाइम पर क्या होता है, एन ए डी कन्वर्ट होता है एन ए डी एच में। तो आप देख रहे हैं अगर एन ए डी एच जब तक मिलता रहेगा हाइड्रोजन ग्लाइकोलाइसिस से निकलते रहेंगे और ग्लाइकोलाइसिस इजीली चलता रहेगा। ये बिल्कुल स्टेटमेंट राइट है। तो ध्यान रखना जब तक ग्लाइकोलाइसिस के टाइम पर एन ए डी सप्लाई होते रहेंगे, अवेलेबल रहेंगे, तो इस केस में ग्लाइकोलाइसिस ऑपरेट होता रहेगा। ऑक्सीकरणी फॉस्फोरिलीकरण सूत्र कणिका की बाह्य झिल्ली में होता है, गलत है। अगर मैं ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन की बात करूं ये कभी भी बाह्य झिल्ली में नहीं होता, ध्यान रखना ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन आंतरिक झिल्ली में होता है, बाह्य झिल्ली में नहीं। तो हमें गलत कथन देखना था, तो आंसर तो आ गया हमारा सेकंड। थर्ड देखिए, ग्लाइकोलाइसिस कोशिका विलय में संपन्न होता है, ग्लाइकोलाइसिस साइटोसोल में बिल्कुल सही है, साइटोप्लाज्म के अंदर क्या चलता है, ग्लाइकोलाइसिस संपन्न होता है, बिल्कुल राइट है। टी सी ए चक्र के एंजाइम सूत्र कणिका के आधात्री में होते हैं, बिल्कुल सही। अगर मैं टी सी ए साइकिल के मोस्ट ऑफ एंजाइम्स की बात करूं कहां प्रेजेंट होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में, केवल एक एंजाइम को छोड़कर, वो है सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज। ये जो सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम है ये माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में ये कॉम्प्लेक्स सेकंड के फॉर्म में भी फंक्शन करता है। तो ध्यान रखना, एक तरफ टी सी ए साइकिल में इन्वॉल्व हो रहा है और एक तरफ कॉम्प्लेक्स सेकंड जो ई टी सी या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में पार्टिसिपेट भी करता है। ठीक है, तो ध्यान रखना आंसर आ गया इस क्वेश्चन का सेकंड।
ग्लूकोज का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में परिवर्तन जो ग्लाइकोलाइसिस की पहली अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया है किसके द्वारा उत्प्रेरित होती है? तो अगर मैं ग्लाइकोलाइसिस की बात करूं तो ग्लाइकोलाइसिस के टाइम पर क्या होता है, जो ग्लूकोज होता है वो ग्लूकोज फर्स्ट रिएक्शन में कन्वर्ट होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, यानी कि सिक्स कार्बन पर क्या जुड़ गया, फॉस्फेट। तो यहाँ फॉस्फेट कौन देता है, ए टी पी, और ए टी पी एक फॉस्फेट देकर कन्वर्ट हो जाता है एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में। तो इस टाइम पर जो एंजाइम लगता है वो है हेक्सोकाइनेज, और ये जो हेक्सोकाइनेज है इसके लिए मेटल आयन लगता है मैग्नीशियम। तो ध्यान रखना आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ, हेक्सोकाइनेज। सिट्रिक अम्ल चक्र के एक घुमाव में क्रियाधार स्तर फॉस्फोरिलीकरण की संख्या क्या होती है? तो अगर मैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन की बात करूं तो टी सी ए चक्र में कितने सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन के स्टेप होते हैं? तो ध्यान रखना केवल एक सिंगल स्टेप होता है सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन का। कौन सा है वो? ध्यान रखना ये जब सक्सीनाइल कोएंजाइम ए कन्वर्ट होता है सक्सीनिक एसिड में तो उस टाइम पर बनता है जी टी पी, और जी टी पी फाइनली कन्वर्ट हो जाता है ए टी पी में, तो इसको बोलते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। अब ध्यान रखना सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन उस रिएक्शन को कहेंगे जिस रिएक्शन में डायरेक्ट ए टी पी बन जाए बिना केमी ऑस्मोसिस के इन्वॉल्वमेंट के, या आप कह सकते हो बिना इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के इन्वॉल्वमेंट के। तो यहां आप देख रहे हैं रिएक्शन पर डायरेक्ट बन रहा है, इसीलिए यहां पर हम क्या कहेंगे, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। तो कितना स्टेप है, ओनली वन। आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा एक कथन गलत है? ई टी सी या इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला में N A D H plus H positive के एक अणु से ए टी पी के दो अणु बनते हैं और एक F A D H two से तीन अणु बनते हैं। गलत है ये। आप देख रहे हैं N A D H के एक अणु से कितने ए टी पी बन रहे हैं, दो, गलत है। जबकि N A D H के एक अणु से तीन ए टी पी बनते हैं और एक F A D H two से दो ए टी पी बनते हैं, लेकिन यहाँ कितना बता रखा है, तीन। तो हमारा पहला ही स्टेटमेंट कैसा है, गलत है। ध्यान रखना N A D H के वन मॉलिक्यूल से दो ए टी पी नहीं तीन बनते हैं, और F A D H two के एक मॉलिक्यूल से तीन नहीं बल्कि दो ए टी पी बनते हैं। ये स्टेटमेंट गलत है फर्स्ट। ए टी पी का संश्लेषण कॉम्प्लेक्स फोर्थ के द्वारा होता है, बिल्कुल कॉम्प्लेक्स फिफ्थ के द्वारा होता है, बिल्कुल राइट। इसी कॉम्प्लेक्स फिफ्थ को हम बोलते हैं ए टी पी सिंथेज, और उसी के द्वारा बनते हैं ए टी पी ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन के द्वारा।
उपापचयन अभिक्रियाएं श्वसन में प्रोटॉन प्रवणता उत्पन्न करती हैं, यानी कि oxidation reduction reaction produce proton gradient in respiration, बिल्कुल राइट है। जब कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से कॉम्प्लेक्स फोर्थ तक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है तो इस टाइम पर जिस कैरियर को इलेक्ट्रॉन मिल जाते हैं उसका रिडक्शन हो जाता है और जिस कैरियर मॉलिक्यूल से इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं उसका ऑक्सीडेशन हो जाता है। तो इस तरीके से जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है तब यहां पर कॉम्प्लेक्स से प्रोटॉन मैट्रिक्स से होकर कहां चले जाते हैं, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में, और बन जाता है प्रोटॉन ग्रेडियंट। ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। वायवीय श्वसन के दौरान ऑक्सीजन की भूमिका अंतिम अवस्था में होती है, बिल्कुल राइट है। अगर हम बात करें ऑक्सीजन की भूमिका तो लास्ट में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में फोर्थ कॉम्प्लेक्स पर ऑक्सीजन लगता है जो प्रोटॉन से मिलकर वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। तो during aerobic respiration role of oxygen is limited to the terminal stage, बिल्कुल राइट है। हमें गलत स्टेटमेंट देखना था तो आंसर आ गया फर्स्ट। नेक्स्ट देखिए, जब ग्लूकोज का प्रत्येक अणु पायरुविक अम्ल के दो अणुओं में परिवर्तित होता है तब ए टी पी का नेट लाभ कितना होता है। जब ध्यान रखना, अगर ग्लाइकोलाइसिस की बात करूं तो ग्लाइकोलाइसिस में एक पायरुविक प्रत्येक अणु, ग्लूकोज का एक अणु जब पायरुविक अम्ल के दो अणुओं में बदलता है तो इस टाइम पर शुद्ध ए टी पी जो बनते हैं, देखिए चार ए टी पी ग्लाइकोलाइसिस में बनते हैं, लेकिन दो हम दो उस ग्लाइकोलाइसिस में फर्स्ट और थर्ड रिएक्शन पर खर्च भी की जाती है। तो इस केस में कितने ए टी पी का हम कह सकते हैं प्राप्त होते हैं शुद्ध रूप में, दो ए टी पी हमें मिलते हैं। इसलिए आप कह सकते हैं नेट गेन ऑफ ए टी पी कितने आ गए, टू। तो ध्यान रखना नेट गेन ऑफ ए टी पी का मतलब है जो प्योर ए टी पी के फॉर्म में हमें लाभ हुआ है, तो आंसर आ जाएगा टू, यानी कि सेकंड आंसर। नेक्स्ट देखिए, लैक्टिक अम्ल किण्वन के दौरान ग्लूकोज से कितनी ऊर्जा विमुक्त होती है। अब देखिए लैक्टिक अम्ल फर्मेंटेशन के टाइम पर कितनी एनर्जी रिलीज होगी, तो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन एक टाइप का आप कह सकते हैं फर्मेंटेशन है, और फर्मेंटेशन यानी कि एनारोबिक रेस्पिरेशन, और फर्मेंटेशन के टाइम पर ग्लूकोज में जितनी एनर्जी होती है उस ग्लूकोज की एनर्जी का less than seven percent energy release होती है। कितनी? लेस देन सेवन परसेंट, तो आप कह सकते हैं सेवन परसेंट से कम। आंसर आ जाएगा थर्ड।
नेक्स्ट देखिए, एट एक टी सी ए चक्र के दौरान आइसोसिट्रेट का डीकार्बोक्सिलेशन कितनी बार होता है? The number of time decarboxylation of isocitrate occurs during single T C A cycle. अब देखिए, अगर मैं टी सी ए साइकिल की बात करूं तो टी सी ए साइकिल में ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ जब एसिटाइल कोएंजाइम ए जुड़ता है तो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनता है सिट्रिक एसिड, या जिसको हम कह सकते हैं सिट्रेट। अब ये जो सिट्रेट है कन्वर्ट होता है आइसोसिट्रेट में, यानी कि यहां आइसोमराइजेशन रिएक्शन होगी, आइसोमर बन गया आइसोसिट्रेट। अब इस आइसोसिट्रेट से कंटिन्यूअस दो स्टेप पर कंटिन्यूअस दो स्टेप पर क्या होगा, डीकार्बोक्सिलेशन होगा। तो जब फर्स्ट टाइम इसमें डीकार्बोक्सिलेशन होगा, सी ओ टू निकलेगी, तो इस टाइम पर बनता है अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड, और नेक्स्ट स्टेप में अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड से बनेगा सक्सीनाइल कोएंजाइम ए। यहां इस स्टेप पर भी क्या निकलेगा, सी ओ टू। तो आप कह सकते हैं क्योंकि ये जो एसिटाइल कोएंजाइम ए था इसमें ग्लूकोज के ओनली टू कार्बन थे, तो वो टू कार्बन इन दो स्टेप पर टी सी ए साइकिल में सी ओ टू के फॉर्म में रिलीज हो जाते हैं। तो आंसर आ जाएगा, सॉरी यहां आंसर होगा आ, कितने बार होता है, तो दो बार, फोर्थ आंसर आएगा, ये गलत है, फोर्थ आंसर आएगा। टी सी ए चक्र के दौरान बनने वाला फाइव कार्बन यौगिक कौन सा है? तो देखिए टी सी ए चक्र के दौरान फाइव कार्बन यौगिक कौन सा है, तो अगर मैंने अभी आपको बताया था जो सिट्रिक एसिड बनता है, इससे पहले वाली रिएक्शन में मैंने आपको बताया जब फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट है सिट्रिक एसिड, उसमें सिक्स कार्बन है, आइसोसिट्रेट में सिक्स कार्बन है, और आइसोसिट्रेट से जब पहली बार सी ओ टू निकल जाता है तो बनता है अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, जिसमें कितने कार्बन होते हैं, पांच कार्बन होते हैं, फाइव कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड। आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट देखिए, इसमें ट्राइपामिटिन में श्वसन गुणांक का मान कितना होता है। अगर देखिए श्वसन गुणांक की बात करें तो यहां पर जो फैट होते हैं, श्वसन गुणांक का मतलब क्या है, जो सी ओ टू कितनी रिलीज हुई और उसके लिए कितने ओ टू का यूज किया गया, इनके जो रेशियो होता है उस रेशियो को हम क्या बोलते हैं, रेस्पिरेटरी कोशेंट या श्वसन गुणांक कहते हैं। फैट के लिए इसकी जो वैल्यू आती है less than one, about zero point seven. अगर मैं प्रोटीन की बात करूं तो प्रोटीन यानी कि प्रोटीन के लिए आएगी जीरो पॉइंट नाइन, और अगर मैं कार्बोहाइड्रेट की बात करूं तो कार्बोहाइड्रेट के लिए आर क्यू की वैल्यू आती है वन। सो आर क्यू की वैल्यू कितनी आती है, वन। ठीक है, ध्यान रखना प्रोटीन के लिए जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, जीरो पॉइंट नाइन, जबकि कार्बोहाइड्रेट के लिए वैल्यू आएगी वन। अब देखिए यहाँ क्या पूछा है, ट्राइपामिटिन, और ट्राइपामिटिन क्या है, फैट में इंक्लूड है, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आएगी, जीरो पॉइंट सेवन। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ, जीरो पॉइंट सेवन। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम प्लांट ग्रोथ से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो देखिए इधर डॉक्टर एफ वेंट ने निरीक्षण किया कि यदि प्रांकुर चोल को अलग कर उसे एक घंटे के लिए अगार में रखा जाए तो अगार एक झुकाव उत्पन्न करेगा यदि उसे ताजे कटे हुए प्रांकुर चोल ठूंठ के एक ओर स्थापित किया जाए। इस प्रयोग का क्या महत्व है? ध्यान रखना यहां पर एफ डब्ल्यू वेंट ने क्या किया था, एक अगार यहां पर क्या किया, जो कॉलियोप्टाइल था एविना सटाइवा का जो कॉलियोप्टाइल था उस कॉलियोप्टाइल के टिप को रिमूव कर दिया। जब रिमूव कर दिया तो इस केस में यहां पर अगार प्लेट या अगार मीडियम बनाया, इस मीडियम पर इस कटे हुए कॉलियोप्टाइल टिप को रख दिया और रखकर अगार का एक पीस निकाला और उस पीस को इसी ठूंठ के ऊपर यानी कि जिसमें कॉलियोप्टाइल से टिप काटा था उसी के ऊपर जब इसके एक तरफ इस अगार जेल को रखा तो उन्होंने क्या देखा कि ये जो कॉलियोप्टाइल था ये प्रकाश की तरफ या एक तरफ बेंडिंग शो कर रहा था। अब उन्होंने जब अलग अलग कंसंट्रेशन यहाँ प्रोवाइड की ऑक्सीजन का तो अलग अलग टाइप की बेंडिंग शो हुई। तो आप कह सकते हैं इस प्रयोग के थ्रू उन्होंने ये दर्शाया था कि यहाँ पर क्वांटिटेटिव जो डिटर्मिनेशन किया था, आप कह सकते हैं वृद्धि प्रोत्साहक पदार्थों की कम मात्रा के मात्रात्मक निर्धारण का आधार होता है, यानी कि basis for quantitative determination of small amount of growth promoting substance. तो उन्होंने जब अलग अलग कंसंट्रेशन प्रोवाइड की इस अगार जेल के थ्रू तो उन्होंने क्या देखा कि कम कंसंट्रेशन पर भी बेंडिंग शो हो रही थी, यानी कि क्वांटिटी कैसी चाहिए इस बेंडिंग के लिए या वृद्धि प्रमोटिंग के लिए कम कंसंट्रेशन की आवश्यकता होती है, इसीलिए ये इसका सही आंसर जाएगा सेकंड।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि नियंत्रक प्रतिबल हार्मोन के नाम से जाना जाता है? Which one hormone growth regulator? Stress hormone. Clear सी बात है, स्ट्रेस हार्मोन हम बोलते हैं एब्सिसिक एसिड को। किसको बोलते हैं? एब्सिसिक एसिड को। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? फर्स्ट। नेक्स्ट देखिए, इसमें एक हरित पौधे को जिस पर केवल एक तरफ से प्रकाश डाला गया हो उसे निम्नलिखित में से क्या वृद्धि होने पर प्रकाश स्रोत की ओर झुकाता है? तो देखिए इधर, what cause a green plant expose to the light on only one side to bend toward the source of light at it grow. Auxin accumulate on the shaded side stimulate greater cell elongation there. बिल्कुल सही है, आंसर आ जाएगा फर्स्ट। देखिए यहां पर क्या होता है, ये मान लीजिए कॉलियोप्टाइल का शीर्ष है। अब यहां पर जब एक तरफ से प्रकाश उपलब्ध कराया जाता है, एक तरफ से लाइट उपलब्ध कराई जाती है, तो इस कॉलियोप्टाइल का एक तरफ का भाग, आधा भाग तो लाइट के डायरेक्शन में रहता है उपस्थिति में, जबकि इस लाइट से दूर की तरफ यानी कि पीछे वाला भाग लाइट की एब्सेंस में रहता है। तो इस केस में क्या होता है, यहाँ पर ऑक्सीजन की सांद्रता ज्यादा हो जाती है और ऑक्सीजन की सांद्रता ज्यादा होने से यहाँ की जो सेल्स होती हैं उन सेल्स में एलोंगेशन हो जाता है और इस वजह से जो कॉलियोप्टाइल होता है वो कहाँ की तरफ मुड़ जाता है, लाइट की डायरेक्शन में मुड़ जाता है। तो आप कह सकते हो छाया वाली बगल पर, यानी कि जिस साइड छाया होती है वहां पर ऑक्सीजन जमा हो जाता है। देखिए ऑक्सीजन जमा है जो वहां पर कोशिकाओं में अपेक्षाकृत अधिक दीर्घीकरण कर देता है, एलोंगेशन कर देता है, जिसकी वजह से ये प्रकाश की ओर मुड़ जाता है। आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट देखिए, पादपों में प्रारूपिक वृद्धि वक्र कैसा होता है, यानी कि अगर टिपिकल ग्रोथ कर्व हम देखें प्लांट के अंदर वो किस टाइप का होगा। तो अगर मैं प्लांट की भी बात करूं तो प्लांट में भी क्या होता है, ग्रोथ कर्व किस टाइप का आएगा, सिग्मॉइड टाइप का आएगा, यानी कि शुरुआत में यहाँ पर लेग फेज आती है, फिर एक्सपोनेंशियल या लॉग फेज आती है और अंत में स्टेशनरी फेज आ जाती है। तो ये एस शेप वक्र आएगा, यानी कि सिग्मॉइड कर्व। आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट देखिए, ऑक्सिन को किसके द्वारा जैव अमापन किया जा सकता है? Auxin can be bio assayed by, तो इसके लिए एवीना सटाइवा कर्वेचर टेस्ट किया जाता है। एवीना सटाइवा का मतलब है जई प्लांट। तो जई प्लांट के सीड्स को जब ग्रो कराया जाता है तो वहां पर कॉलियोप्टाइल बनते हैं और कॉलियोप्टाइल के टिप को काटकर, वही जो अभी एफ डब्ल्यू बैंड का मैंने थोड़ा सा शॉर्ट में एक्सपेरिमेंट आपको बताया था, तो इसमें कॉलियोप्टाइल टिप को काटकर अगार जेल में रखा जाता है और अगार जेल में रखने के बाद जब इसको कॉलियोप्टाइल पर अगार को रखा जाता है तो वो कर्वेचर शो करता है, तो इसको हम बोलते हैं एवीना सटाइवा कर्वेचर टेस्ट। तो यहाँ आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट देखिए, एवीना वक्रता किसके जैव आमापन के लिए प्रयोग किया जाता है? अभी मैंने आपको बताया कि ये ऑक्सिन के यहाँ पर कर्वेचर जो किया जाता है वो ऑक्सिन के आमापन या आप कह सकते हो बायो एसे के लिए किया जाता है। और ऑक्सिन का ही एक नाम है इंडोल एसिटिक एसिड, एक एग्जांपल है ऑक्सिन का इंडोल एसिटिक एसिड, शॉर्ट में आई ए ए। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका भी फोर्थ। नेक्स्ट देखिए, पादपों में पुष्पन को प्रेरित करने के लिए आवश्यक प्रकाश काल को बोध करने का स्थान कौन सा होता है? देखिए, जब फोटो पीरियोडिज्म होता है, फोटो पीरियोडिज्म का मतलब क्या हो गया, लाइट की प्रेजेंस में, एक स्पेसिफिक लाइट पीरियड की प्रेजेंस में पौधों के अंदर पुष्पन का प्रेरित होना, इसी को हम बोलते हैं क्या, फोटो पीरियोडिज्म। क्या बोलते हैं इसी को हम, फोटो पीरियोडिज्म। अब देखिए, फोटो पीरियोडिज्म में लाइट को परसेप्ट करने का काम कौन करता है, लीफ। जब लीफ लाइट को परसेप्ट करती है तो लीफ के अंदर एक काल्पनिक हार्मोन बनता है जिसको बोलते हैं फ्लोरिजन। और ये जो फ्लोरिजन है लीफ से ट्रांसफर होकर कहां जाता है, सूट के टिप पार्ट की तरफ जाता है और सूट के जो मेरिस्टेम होता है उसको कन्वर्ट कर देता है फ्लोरल मेरिस्टेम में और यहां बन जाते हैं फ्लावर। तो आप कह सकते हैं इसके प्रकाश के काल को बोध करने का काम कौन करता है, लीव्स। तो ध्यान रखना, फोटो पीरियड को परसेप्ट करता है लीफ। Answer second. Next देखिए, अनानास के पौधों को पुष्पन उत्पन्न करने में लंबा समय लगता है। अनानास के उत्पादन को बढ़ाने के लिए इसमें इसमें वर्ष भर कृत्रिम रूप से पुष्पन प्रेरित करने के लिए कौन से हार्मोन का उपयोग किया जाता है? तो ध्यान रखना, अगर हम पाइनएप्पल प्लांट्स में फ्लावरिंग को या प्रोडक्शन को इंक्रीज करने की बात करें तो यहाँ पर दो हार्मोन आते हैं। एक तो आता है ऑक्सिन, ऑक्सिन फ्लावरिंग को इंड्यूस करता है पाइनएप्पल के अंदर, और इथाइलिन भी फ्रूट सेट्स को इंक्रीज करता है, फ्लावरिंग को भी बढ़ाता है और फ्रूट सेट्स को। तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट देखिए नाइन्थ नंबर, उस वृद्धि नियंत्रक का नाम बताइए जिसे गन्ने की फसल पर छिड़कने पर उसके तने की लंबाई में बढ़ोतरी होती है तथा गन्ने के फसल में पैदावार बढ़ जाती है। तो यहाँ अगर हम एन सी ई आर टी की बात करें तो एन सी ई आर टी में क्लियर बता रखा है जिब्रेलिन। तो अगर हम जिब्रेलिक एसिड का छिड़काव करते हैं तो इसकी वजह से उसके स्टेम के जो लेंथ होती है, इंटरनोड की लेंथ होती है, वो बढ़ जाती है। और जिब्रेलिन की वजह से जब इंटरनोड की लेंथ बढ़ेगी तो इंटरनोड में ही शुगर कंटेंट बढ़ जाएगा, तो इस केस में गन्ने में उत्पादन या पैदावार भी बढ़ जाएगा। तो आंसर आ जाएगा फोर्थ।
नेक्स्ट देखिए, वृद्धि की प्रक्रिया अधिकतम किस दौरान होती है? अगर हम वृद्धि की बात करें तो देखिए अभी मैंने आपको वृद्धि के लिए सिग्मोइड कर्व बनाया था। सिग्मोइड कर्व में इस टाइप का एक कर्व मैंने आपको बताया था। ये जो फर्स्ट यहां पर लाइन दे रखी है ये है लैग फेज की, और ये है यहां से यहां तक लॉग फेज, और इसी लॉग फेज को हम बोलते हैं एक्सपोनेंशियल फेज। तो आप देख रहे हैं यहां पर वृद्धि की रेट कम है, दर कम है, लेकिन इस दौरान वृद्धि की दर बहुत अधिक है, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, लॉग प्रावस्था या लॉग फेज। इसी के टाइम पर सबसे ज्यादा ग्रोथ होती है, मैक्सिमम ग्रोथ। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक बीज प्रसुप्ति नियंत्रण करने वाला निरोधक पदार्थ नहीं है? तो हम अगर बीज प्रसुप्ति को रोकने वाले की बात करें तो यहां पर फिनोलिक कंपाउंड बीज प्रसुप्ति को रोकते हैं, पैरा एस्कॉर्बिक एसिड बीज प्रसुप्ति को रोकता है, एब्सिसिक एसिड भी बीजों में प्रसुप्तावस्था या डोरमेंसी को रोकते हैं, ठीक है, मतलब बढ़ाते हैं, डोरमेंसी को बढ़ाते हैं, सॉरी। तो यहाँ पर एब्सिसिक एसिड, पैरा एस्कॉर्बिक acid और फिनोलिक एसिड ये सब डोरमेंसी को बढ़ाएंगे, जबकि जिब्रेलिक एसिड बीजों में डोरमेंसी को रोकता है, उसको ब्रेक करता है, और जब डोरमेंसी ब्रेक कर देगा तो बीज अंकुरित होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, थर्ड। ये प्रसुप्तावस्था को निरोधक पदार्थ नहीं है, बीज प्रसुप्ति के लिए नियंत्रित करने वाला निरोधक पदार्थ नहीं है। आंसर आएगा थर्ड। एक खेत में घास पात को समाप्त करने के लिए कौन सा पादप हार्मोन उपयोग में लाया जाता है? यानी कि उस हार्मोन का नाम बताइए जो फील्ड में बीड को डिस्ट्रॉय कर देता है। तो अगर हम एन सी ई आर टी में बात करें, क्लियर ऑक्सीजन में बता रखा है कि बीड फ्री लॉन अगर हमें बनाना है तो इसके लिए हम किसका यूज करते हैं, टू फोर डी। ये टू फोर डी बीड्स को किल कर देता है और बीड फ्री लॉन तैयार हो जाता है। आंसर आ जाएगा सेकंड। प्रकाश कालिता के दौरान पादपों में प्रकाश के अवगमन का स्थान कौन सा है? यानी कि site of perception of light, यानी कि जब फोटो पीरियोडिज्म होता है दीप्तिकालिता, तो उस दीप्तिकालिता के टाइम पर लाइट पीरियड को कौन ग्रहण करता है, कौन परसेप्ट करता है? तो इसके लिए अभी मैंने आपको बताया था कि ये काम करता है पत्तियां, पत्तियों में लाइट को, ड्यूरेशन को परसेप्ट किया जाता है। आंसर आ जाएगा थर्ड।
पर्यावरण के प्रत्युत्तर में पादप विभिन्न पथों का अनुसरण करते हैं या विभिन्न प्रकार की संरचनाओं के निर्माण के लिए विभिन्न अवस्थाओं का अनुसरण करते हैं। इस क्षमता को क्या बोलते हैं? इस क्षमता को बोलते हैं सुगठितता यानी कि प्लास्टिसिटी। तो ध्यान रखना, अगर प्लांट <coughs> डेवलपमेंट के टाइम पर विभिन्न संरचनाओं का निर्माण करता है या पर्यावरण के प्रभाव की वजह से अलग अलग टाइप की संरचनाओं का निर्माण करता है, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं हम क्या? सुघट्यता या प्लास्टिसिटी। जैसे एक एग्जाम्पल आता है विषमपर्णता, हेट्रोफिली, वो भी एक टाइप की क्या होती है? प्लास्टिसिटी का एग्जाम्पल है। तो आंसर आ जाएगा इसका सेकंड। हाल के वर्षों में खीरे का उत्पादन कई गुना बढ़ा है। निम्नलिखित में से किस पादप हार्मोन को प्रयुक्त करने के परिणाम स्वरूप यह उत्पादन बढ़ा है, जबकि यह हार्मोन पादपों में मादा पुष्पन मादा पुष्प उत्पन्न करने के लिए जाना जाता है। देखिए इसी से आपको क्लियर इंडिकेट कर दिया कि ये कौन सा हार्मोन होगा। ध्यान रखना, क्लियर बोल रखा है कि production of cucumber has increase many fold recent year, ठीक है। Application of which of the following phyto hormone has result in this increase yield in the hormone is known to be produce female flower. ये आंसर आ जाएगा इथाइलिन। अगर हम इथाइलिन के इथाइलिन के बात करें इथाइलिन के बारे में, तो इथाइलिन क्या करता है? कुकुम्बर या खीरे में मादा पुष्पों के निर्माण को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से खीरे का उत्पादन बढ़ जाता है। तो आंसर क्या आ जाएगा? इथाइलिन। क्लियर, एन सी ई आर टी में ये दे रखा है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सुघट्यता प्रदर्शित नहीं करता? अब देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि सुघट्यता या प्लास्टिसिटी का एक एग्जाम्पल है विषमपर्णता। अब यहां पर प्लास्टिसिटी दो टाइप की होती है, या तो डेवलपमेंट की वजह से, तो आप कह सकते हैं जो हेट्रोफिली है वो दो टाइप की होगी, एक तो डेवलपमेंटल हेट्रोफिली और दूसरी आता है इसमें एनवायरमेंटल हेट्रोफिली। डेवलपमेंटल हेट्रोफिली का मतलब होता है कि जब कोई प्लांट डेवलप हो रहा है तो उसी टाइम पर उसमें अलग अलग टाइप की संरचनाएं बने, और एनवायरमेंटल मतलब पर्यावरण के प्रभाव की वजह से हो। अगर मैं पर्यावरणीय एनवायरमेंटल हेट्रोफिली की बात करूं तो इसमें एक प्लांट आता है बटरकप, जबकि ये जो डेवलपमेंटल हेट्रोफिली है इसमें आ जाएगा कोरिएंडर cotton and larkspur. Coriander, cotton and larkspur. तो देखिए धनिया कोरिएंडर में बिल्कुल है हेट्रोफिली या प्लास्टिसिटी, बटर का बिल्कुल है, ये लिख रखा है, कपास कॉटन वो लिख रखा है, है लेकिन मक्के में हेट्रोफिली नहीं होती। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा थर्ड। गैसीय पादप वृद्धि नियंत्रक पादपों में किस लिए प्रयुक्त किए जाते हैं? The gaseous plant growth regulator is used to plant to जड़ों की वृद्धि और मूल रोमों के निर्माण को उन्नत करने के लिए, जिसमें अवशोषण सतह में वृद्धि हो जाती है। ये बिल्कुल राइट है, इसी के लिए प्रयुक्त किया जाता है। शीर्षस्थ प्रभाविता के नियंत्रण में गलत है। एपिकल डोमिनेंस को घटाने में ये कभी यूज में नहीं आता, इसका एपिकल डोमिनेंस से लेना देना नहीं है। खेतों में द्विबीजपत्री खरपतवारों को नष्ट करने के लिए ये गलत है, ये ऑक्सिन का काम है। माल्टिंग प्रक्रिया की गति को बढ़ाने के लिए, माल्टिंग प्रोसेस को बढ़ाने का काम होता है जिब्रेलिक एसिड द्वारा। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा फर्स्ट, यानी कि ये जो इथाइलिन है वो रूट की ग्रोथ को बढ़ाता है और रूट की ग्रोथ के साथ साथ रूट हेयर्स के निर्माण को बढ़ा देता है, फॉर्मेशन को, जिससे एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया बढ़ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं अठारह। निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि नियंत्रक एक एडिनिन व्युत्पन्न है? अब देखिए इथाइलिन की अगर मैं बात करूं, ये तो गैसियस हार्मोन है, ये कैसा है? Gaseous hormone. अगर मैं एब्सिसिक एसिड की बात करूं, ये कैरोटिनॉइड डेरिवेटिव है, कैरोटिनॉइड डेरिवेटिव। अगर मैं ऑक्सिन की बात करूं, ये इंडोल कंपाउंड होता है। और साइटोकाइनिन की बात करूं तो ये बिल्कुल राइट आंसर आएगा, ये एडिनिन डेरिवेटिव है। तो आंसर क्या आ जाएगा? साइटोकाइनिन। नेक्स्ट देखिए, पर्यावरण की प्रतिक्रिया में पादपों द्वारा विभिन्न पथों को अपनाए जाने पर बनने वाले विभिन्न प्रकार की संरचनाओं को क्या कहते हैं? तो मैंने अभी आपको बताया कि जब प्लांट डिफरेंट पाथवे का यूज करके एनवार रिस्पॉन्स टू एनवायरमेंट, यानी कि एनवायरमेंट के रिस्पॉन्स में जब डिफरेंट पाथवे का यूज करता है और उसमें डिफरेंट प्रकार के स्ट्रक्चर बनते हैं, इसको बोलते हैं प्लास्टिसिटी, यानी कि सुगठ्यता। तो ये हमने अभी पढ़ा भी था कि सुगठ्यता क्या होती है, तो आप कह सकते हैं इसका आंसर आ जाएगा फर्स्ट।
तो यहाँ हमने जो GURUNEETi का सेवेंथ यूनिट थी जिसमें हमने प्लांट ग्रोथ, इसके अलावा फोटोसिंथेसिस, इसके अलावा रेस्पिरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन हमने डिस्कस किए और मैं आशा करता हूं कि आप इसका बहुत अधिक से अधिक लाभ लेंगे, क्योंकि ये C L C ने जो बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट आपके लिए दे रखा है तो उसका आप अधिक से अधिक लाभ लें और NEET अच्छे से आप क्रैक करें। ठीक है, thank you.